क्वेश्चन टेन। अब देखो ये क्वेश्चन जो है थोड़े परेशान करने वाले हैं। कैसे? अगर आपसे कोई कहे sine inverse sine two pi by three है, ठीक है, अब यहाँ पे अगर ये चीज आ जाए कि साइन इनवर्स ये लिखा हुआ है sine two pi by three, तो आपका माइंड क्या बोलेगा, सर इसका आंसर तो बहुत आसान है, साइन इनवर्स साइन हट जाएगा, two pi by three answer आ जाएगा। और पेपर में नंबर जब जीरो मिलेंगे तो बोलोगे सर कहाँ से पढ़ाई करें, तो बोलोगे सर यूट्यूब पे एक ashish sir हैं, A4S करके इनका चैनल है, class 12 maths, तो भाई उन्हीं से सीखा है। तो एक चटाक से लगेगा, बोलेगा यूट्यूब पे पढ़ना बंद कर दो, ठीक है, समझ रहे हो, यूट्यूब पे पढ़ना बंद कर दो, ठीक है। तो ऐसे अगर उतना ही, अब जिन्होंने उतना ही सीखा जितना अभी तक सिखाया है उसके हिसाब से तो आंसर ये लिख के आ जाओगे ना, ठीक है, और बेइज्जती करवा दोगे सबकी, ठीक है, अपनी भी और मेरी भी। तो याद रखना बेटा, ये जो आंसर आता है अगर ये रेंज में आता है तो ठीक है। आपको पता है मैंने सिखाया था कि साइन इनवर्स की जो रेंज है वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू है। इसको अगर डिग्री में समझूं तो ये 90 डिग्री है माइनस का और ये 90 डिग्री है प्लस का। और अगर मैं इसको डिग्री में समझूं तो अगर आप इसमें डिग्री में निकालोगे तो ये 120 आ रहा है। कितना आ रहा है? 120 डिग्री आ रहा है। तो ये वाली वैल्यू जो है वो इसमें लाई नहीं कर रही है, इसलिए आप ये आंसर नहीं दोगे और पेपर में ऐसे लिख दोगे कि this result does not belongs to minus pi by two से पाई बाई टू, ये इसमें बिलोंग नहीं कर रहा है, ये इसमें बिलोंग नहीं कर रहा है। अगर इसमें ये बिलोंग नहीं कर रहा तो करना क्या चाहिए, हमें इस एंगल को चेंज करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? चेंज करना पड़ेगा। तो साइन इनवर्स, क्या हम 120 डिग्री को 180 माइनस का 60 डिग्री यानी पाई बाई थ्री लिख सकते हैं? अगर भाई ये टू पाई बाई थ्री, अगर आप एलसीएम लोगे तब भी टू पाई बाई थ्री आएगा, या वैसे सोच लो कि 180 माइनस का 60, 120 तो होता है। लेकिन अगर आप ऐसे लिखोगे तो एक फायदा हो जाएगा आपका। कैसे? 180 माइनस थीटा वाली प्रॉपर्टी लग जाएगी ना, साइन 180 माइनस थीटा, कुछ याद आया 11th क्लास का? 180 में कन्वर्जन नहीं होता है, आंसर आता है साइन थीटा, सीधा ये आ जाता है। इसका मतलब ये सीधा सीधा बन जाएगा sine inverse sine pi by three, तो इसका आंसर हो जाएगा पाई बाई थ्री। अब ये आपका आंसर सही मायने में सही है, ठीक है, आई बात समझ में? अब ये आंसर है, ठीक है, ठीक है, आई बात समझ में सबको क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया बात है।